हेलो नमस्ते दोस्तों, मैं हूं Saroj, मेरे Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आपको हम गुलाब जामुन बनाना बताएंगे, वो भी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट, वो भी बिना मावा के और बिना किसी मेहनत के, मार्केट से भी ज़्यादा स्वादिष्ट और बिना मावा के इतने स्वादिष्ट कि आप एक बार बनाएंगे तो बार बार बना करके खाएंगे। और वीडियो पूरा एंड तक देखना दोस्तों, इसको बिल्कुल भी मत कीजिए, नहीं पूरा वीडियो समझ में नहीं आएगा। तो बनाने के लिए मैंने लिया है सूजी। तो आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी के गुलाब जामुन। सूजी के गुलाब जामुन आप इस तरीके से बनाएंगे तो बहुत ही परफेक्ट बनेंगे, जो हलवाई बनाते हैं। तो मैंने लिया है इसमें 50 ग्राम सूजी। तो ये मैंने लिया है जार। तो सबसे पहले जो मैंने सूजी ली है, सूजी को हम जार के अंदर डालेंगे। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट्स करके ज़रूर बताएं और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। ये मैंने लिया है 50 ग्राम मिल्क पाउडर। जितनी मैंने सूजी ली है उतने ही मैंने मिल्क पाउडर लिया है। इसके अंदर एक चम्मच मैंने मैदा लिया है। तो सब चीज़ मैंने नाप करके ली है, तो ये सब चीज़ हम बताएंगे आपको। 1 से 1.5 चम्मच मैंने मैदा का यूज किया है इसके अंदर। और ये मैंने थोड़ा सा इसमें डाला है मीठा सोडा। आप बेकिंग पाउडर भी डाल सकते हैं, मीठा सोडा भी डाल सकते हैं। मैंने बेकिंग पाउडर लिया है क्योंकि मीठा सोडा देख सकते हैं, बेकिंग पाउडर लिया है मैंने इसके अंदर, क्योंकि ये ज़्यादा अच्छा रहता है। अगर आपके पास में बेकिंग पाउडर नहीं है तो आप मीठा सोडा भी बिल्कुल इससे आधा डाल सकते हैं। इलायची पाउडर मैंने डाल दिया है। तो इन सभी चीज़ों को हम जार में अच्छे से बिल्कुल बारीक पीस लेंगे। ये हम नया तरीका बता रहे हैं गुलाब जामुन परफेक्ट बनने का। तो ये मैंने अच्छे से पीस लिया है, बिल्कुल बारीक पाउडर में पीसा है इसको। तो पिस चुका है ये अच्छे से। तो अब इसको हम निकाल लेते हैं। तो देख सकते हैं इस तरीके का हमारा जो गुलाब जामुन बनाने का जो बैटर था इस तरीके का पिस चुका है, बिल्कुल बारीक हो चुका है। तो अब हम बना लेते हैं चाशनी। तो इसको हम रखेंगे साइड में। और ये मैंने लिए भगोनी, ये मैंने लिए 250 ग्राम चीनी और इसमें हम डालेंगे पानी। तो मैंने नाप करके बिल्कुल 250 ग्राम चीनी ली है। और अब इसमें हमें 250 ग्राम ही पानी डालना है, क्योंकि हमें चाशनी इतनी ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं रखनी है। गुलाब जामुन की मीडियम साइज़ की चाशनी बनती है, एक तार की चाशनी ही रखना है हमें। तो गैस हम ऑन कर दिए हैं और इसको हम चीनी को मेल्ट कर लेते हैं।
तो चीनी हमारी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और जो हमारा गुलाब जामुन का बैटर था उसमें मैंने आधी चम्मच घी डाल दिया है। और घी डालने के बाद में हम इसका बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट आटा तैयार कर लेते हैं, ताकि जो गुलाब जामुन का आटा है बहुत ही सॉफ्ट तैयार हो जाए। और वो हम दूध से करेंगे तैयार। तो हम इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डाल करके आटे को बिल्कुल सॉफ्ट लगा लेंगे। जितना सॉफ्ट आटे को रखेंगे उतने ही गुलाब जामुन सॉफ्ट तैयार होंगे। तो आटे में हमें दूध का यूज और करना है, जितना हमें लगेगा दूध उतना दूध इसमें डालना है। एक साथ में हमें दूध को नहीं डालना है। और चाशनी भी देख सकते हैं बबल्स आना स्टार्ट हो चुके हैं। तो चाशनी हमारी तैयार हो चुकी है। हमें इसको सिर्फ एक तार की चाशनी तैयार करनी, इसमें थोड़ा सा चिपचिपापन आना चाहिए चाशनी के अंदर। और हमें इसको बंद कर देना है। तो देख सकते हैं इसमें हल्का चिपचिपापन आ गया है चाशनी के अंदर, हल्का तार बनना स्टार्ट हो चुका है। तो अब हम गैस को बंद कर देते हैं। देख सकते हैं हल्का तार दिख रहा है चाशनी के अंदर। तो हमारी चाशनी बिल्कुल अच्छी तरीके से तैयार है। तो आपको गुलाब जामुन की चाशनी ऐसे ही तैयार करनी है, ज़्यादा गाढ़ी नहीं रखनी है। तो हमारा बैटर देख सकते हैं बिल्कुल सॉफ्ट बनकर के तैयार हो चुका है। तो अब इसके हम गुलाब जामुन बनाएंगे। तो गुलाब जामुन आपको मोटे या पतले पीस में बनाने हैं, उसके अकॉर्डिंग आप लोई तोड़ सकते हैं गुलाब जामुन के बैटर की। तो हम इस तरीके से छोटे छोटे बनाएंगे क्योंकि ये फूलने के बाद में डबल हो जाएंगे, तो इसलिए हमें इनका साइज़ ज़्यादा बड़ा नहीं रखना है। तो इस तरीके से हमें बिल्कुल गुलाब जामुन को गोल कर लेना है। देख सकते हैं इसमें एक भी स्क्रैच नहीं होना चाहिए गुलाब जामुन के अंदर। तो एक भी स्क्रैच नहीं है गुलाब जामुन के अंदर। और हमने मीडियम साइज़ के गुलाब जामुन रखे हैं, ज़्यादा मोटे भी नहीं रखे और ज़्यादा पतले भी नहीं रखे हैं, देख सकते हैं। तो देख सकते हैं मैंने सभी को इस तरीके से गोल कर लिया है। और एक साथ में कढ़ाई में जितने आए उतने को ही आपको गोल करके रखना है। तो हथेली की मदद से इस तरीके से प्रेस करके और इस तरीके से आपको गोल करना है गुलाब जामुन को। तो ये बिल्कुल भी इसमें स्क्रैच तो बिल्कुल भी नहीं है गुलाब जामुन के अंदर। और मैंने कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए रख दिया है और तेल गरम भी हो चुका है। तो हम गुलाब जामुन डाल देते हैं कढ़ाई के अंदर। और गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम रखना है, ज़्यादा तो बिल्कुल भी नहीं रखना है, नहीं तो आपके गुलाब जामुन अंदर से बिल्कुल कच्चे रहेंगे और बाहर से तो पक जाएंगे। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और इनको पकाने में 4 से 5 मिनट का वक्त लग जाएगा।
तो ये देख सकते हैं गुलाब जामुन में अच्छे से सिकाई होना स्टार्ट हो चुकी है और गैस देख सकते हैं बिल्कुल मैंने कम रखा है, क्योंकि इसको 4 से 5 मिनट के लिए बिल्कुल कम गैस पे फ्राई करेंगे और इसको बीच बीच में हम चमचे की हेल्प से घुमाते भी रहेंगे ताकि जो गुलाब जामुन है वो चारों साइडों से परफेक्ट तरीके से सिकाई हो सके। तो ये देख सकते हैं एक साइड से हमारे गुलाब जामुन सीख चुके हैं। तो अब इसको हम अच्छे से इसको गुलाब जामुन को साइडों में ऊपर से तेल थोड़ा डाल देते हैं और इसको चारों साइडों से अच्छे से सेकेंगे। और हल्के हाथों से सेकने के बाद में हमें गुलाब जामुन को इसको टच करना है, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं, तो हमें इसको बार बार टच नहीं करना है। तो जो ऊपर आ रहे हैं उनके ऊपर हम मैंने तेल डाल रही हूँ, देख सकते हैं। तो ये बिल्कुल अच्छे से सिकाई हो चुकी है एक साइड से और देख सकते हैं इसका हल्का हल्का कलर भी चेंज होने लगा है और बिल्कुल भी नहीं फटेंगे। लीजिए हमारे बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट तरीके से गुलाब जामुन बन करके तैयार हो चुके हैं सूजी के। तो इस तरीके से बनाएंगे तो सूजी के गुलाब जामुन सभी को पसंद भी आएंगे और बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट बनेंगे। बट आपको जब भी सूजी लें तो आपको पीस करके ही लेना है सूजी को, मोटी सूजी का यूज कभी भी नहीं करना है। आप गुलाब जामुन के अंदर जब करें तो दूसरा वाला भी हम इसी तरीके से डाल देते हैं। और देख सकते हैं बिल्कुल गैस का फ्लेम आपको कम रख करके ही डालना है गुलाब जामुन को, क्योंकि हमें बिल्कुल कम टेम्परेचर पे ही पकाने हैं गुलाब जामुन को, फ्राई करने हैं। नहीं तो गुलाब जामुन का कलर चेंज होने से हमें मतलब नहीं है, क्योंकि हमारे गुलाब जामुन जब अंदर से अच्छी सिकाई नहीं होगी तो खाने में टेस्टी नहीं लगेंगे और नहीं उनके अंदर चाशनी जा पाएगी। तो हम जो बाकी के बचे उनको भी तैयार कर लेते हैं। तो ये हमारे सभी गुलाब जामुन बनकर के तैयार हो चुके हैं और ये हमारी चाशनी है। तो चाशनी के अंदर अब हम गुलाब जामुन डाल देते हैं। तो ये देख सकते हैं हमारे गुलाब जामुन चाशनी के अंदर अच्छे से डिप होने चाहिए, अच्छे से जाने चाहिए गुलाब जामुन। तो ये देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट बने हैं गुलाब जामुन, एक भी गुलाब जामुन हमारा नहीं फटा है। तो जो बाकी के बचे हैं उनको भी हम गुलाब जामुनों को सभी को एक साथ फ्राई करके और सभी को हम डाल देते हैं। तो ये हमारे सभी गुलाब जामुन बनकर के तैयार हो चुके हैं और मैंने इनको चाशनी के अंदर भी बहुत टाइम के लिए रख दिया था, 1 से 2 घंटे के लिए। और इनके अंदर बिल्कुल परफेक्ट तरीके से चाशनी अच्छे से जा चुकी है।
तो देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बने और ये देख सकते हैं इनका जो साइज़ है वो भी बहुत ही ज़्यादा डबल हो चुका है फूल करके और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बने, देख सकते हैं अंदर से भी। और इनके अंदर बिल्कुल परफेक्ट तरीके से चाशनी भी जा चुकी है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट्स करके ज़रूर बताएं और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, thank you.